कि आपका मरे यूटूब चैनल स्पिकस्प सक्सेस पुइंट पर स्वागत है हम आपको जो है यू उत्राखंड बोड 2022 मैथमेटिक्स का जो है कक्सादस का पेपर हल करा रहे थे जिसमें आपके जो किस्टन नंबर 20 तक हो चुके 20 का अथवा पार देखिए टिक्नोमेट्री स किस्टन नहीं यह आपको प्रूर करना है One Plus 코ट माइनश को सके इंटू one प्ल See A dieta के इपल तो यह इकिल टू यहापण करना है किसमें आपको क्या करना है लेत्ट करिए स्था लिए इसकित्ति अगैस निदफट है इसहां हरु मैंनट को सिटामेटट्री फोन प्रोट कने और कि यह क्षिजन क्ऱक्ण कर दूंद अब आपको क्या करना है को तोड़ लिंग लाग हो जाएगा का फ्यॉड हो जाएगा शैप और Σबद 121 को जाएगाником पॉन को दोड लुए कि इसे हैं पर प्लुस को से माइनस सब्सक्राइब यह आप को से पलस साई ने पलस वन अपोन को से को से की मल्टिपला इधर हो जाएगी अब ज्यान से देखे उपर A माइनस B और A पलस B आइडेंटिटी बन चुकी यह आपका A हो जाएगा यह बी हो जाएगा यह फोर्मूला बन चुका A स्कार माइनस B स्कार तो यह हो जाएगा 1 माइनस 1 पलस को से का होल स्कार माइनस 1 का होल स्कार अब ओन नीचे दोनों के मल्टिपलाई गुना हो जाएगी साई ने इंटू को से इसका होल स्कार ओपन कर दीजिए तो यह हो जाएगा साई ने स्कार यह पलस को सिस्क्वेरे दोनों की गुना का डबल दोनों की मल्टिप्लाई का डबल हो जाएगा तू साई ने को से माइनस वन नीचे जोंका तो रखी है यह हो जाएगा और यह आपको पता है वन होता है इसको वह तक रीजिए वन हो जाएगा यह आपका एजिटिज साई ने को से यह ऑशपशाई से केंचल हो जाएगा इस परकार से किessen आपको पर नहीं नहीं?". उस बिंदू के निद्धे सांग जयाद कीज़े जो बिंदू हो माइनस वन सेवन, माइनस वन सेवन और 4 माइनस थरी को मिलाने वाले रेखा कंड को 2 नुपात, 3 के नुपात में विभाजित करता है तो देखे किस परकार से किसन आपको करना है 21 देखी, आपको बिन्दू गिवेन है, माइनस 1, 7, दूसरा है, 4 माइनस 3, वो देशिया आपको गिवेन है, 2 रेशियो 3, तो आपके X1 हो जाएगा, Y1, X2, Y2, ये M1 हो जाएगा, ये M2, तो अंते भी भाजन का फोर्मुला लगा दीजिए, तो क्या हो जाएगा, M1, X2, M2, X1, अपून, M1 प्लस M2, M1, Y2, M2, Y1, अपून, M1 प्लस M2, ये हो जाएगा, वेल लुट कर दीजिए, तो M1 कितना है, क्वाट 2 हो जाएगा, X2 हो जाएगा, 4, M2 कितना है, 3, X1 कितना हो जाएगा, माइनस के 1, अपून, 2 प्लस 3, जज़र देखी क्या हो हो जाएगा y2 माइनस के थरी हैं तू सरी और y1 हो जाएगा सेवें 2 प्लस त्री यह वजाएगा मुल्टिप्लाइ कर लिए एट माइनस थरी अपॉन फाइव और इधर हो जाएगा तू थरी जाएगा शिक्स प्लस ट्वेंटीवन अपॉन फाइव सब्टेक्ट कर दीजिए घटा दीजिए फाइव अपॉन फाइव और इधर 21 में से 6 जाने के बाद 15 बटे 5 हो जाएगा इ इन बिंदों को इस रेशियो में विभाजित करने वाले बिंदू के निर्दिसां के हो जाएगा काफी अच्छा किशन है इस परकार के विश्चन आपको एक्जाब में देखने को मिलना है नेस्ट किशन भी मोस्ट इंपोर्टेंट है कि देखिए एक्स अक्स पर वह माइनस 5 और दूसरा हो जाएगा माइनस 29 एक्स अक्स पर कोई बिंदू मान लीजे एच जीरू क्योंकि एक्स अक्स पर वाई जीरू होते है इसको ए मान लीजे इसको भी मान लीजे माना यह दो बिंदू आपको गिवैन है और एक्स अक्स पर कोई बिंदू पी मान लीजे P आपका किस परकार का विंदू है Pma वराबर P b के जो डिस्टेंस है Pma के hai Willow स्वैडिय नभी लिधा करने पर वरक करने से फायदा होगा आपको अंडर रूत नहीं लगाना पड़ेगा तो निकाल लिए, P निकाल लिए, P और A के बीच की डिस्टेंस, पहले भी एकिस्टन करा शोगे इस परकार का, पहले में से पहला गटाईए, H माइनस 2 का होल स्क्वेर पलस, दूसरे में से दूसरा गटाईए, 0 माइनस, माइनस यहां पर पहले से है, पलस हो जाएगा, इसी इसके बाद, इसका, इसका इसकर प्रण दीजे, H स्कूर, 2, 2, 4, 2, 4, दोनों की मीटिप्लाईगा दबल हो जाएगा, 4, यहां पर हो जाएगा, 25, इदेर H स्कूर, 4, दोनों की गुना का दबल हो जाएगा, 4, और यहो जाएगा, आपका, 9 कario, 90, बढराबर से, इधर उधर same sign के जो है equal value cancel out हो जाती है h square से h square cancel हो जाएगा 4 से 4 cancel हो जाएगा अब इसके बाद देखिए 4 h और ये 4 h इधर आने के बाद कैसा हो जाएगा negative हो जाएगा 81 25 को बराबर से उदर ले जाएगा 8 h कितना बच जाएगा 56 8 से cancel out कर दीजे 7 आ जाएगा माइनस को भी पराबर से उदर ले जाएगा तो माइनस का 7 हो जाएगा तो आपका जो अभिष्ट बिन्दू आ जाएगा h 0 7 0 आ जाएगा इस परकार से यह कितना आपको करना है कि नेश देखिए इससर नंबर 23 पर आ जाएगा आपको जो है छायांकित भाग का इरिया निकालने तो कुछ नहीं करना है आपको वरग मेंसे जो है दोनों अर्दवर्तों का घटा देना यह वी 14 यह वी 14 तो वरग की चारो साइर 14 सेंटीमिटर है अर्दवर्त का व्यास 14 हो जाएगा किसन है किसर नंबर 23 कि क्या करना है आपको जांकित भाग का अक्षेत्रफल निकालना है तो यह हो जाएगा एरिया ओफ इसक्वार वरग का अक्षेत्रफल माइनस दो गुना अर्दवर्त का अक्षेत्रफल यह हो जाएगा उबरग का अक्षेत्रफल यह हो जाएगा भुजा की पावर 2 अर्दवर्त का बताईए 1 by 2 पाई आर की 2 तो वैलो पूट कर दीजे भुजा कितनी है आपकी 14 तो उसे 2 कैंसल आउट हो जाएगा पाई की वैलो 22 पॉन 7 और कितना है यह आपका जो है विया से इसका हाप हो जाएगा 7 इंतु 7 तो पावर है तो दो बार लिखे में इससे कैंसल हो जाएगा 14 का स्क्वेर 14 की 14 में मल्टिप्लाई 196 और 22 की जो है साथ में मल्टिप्लाई करने के बाद 140 155 आ जाएगा इसमें से इसको घटा दीजे सब्ट्रेक्ट कर दीजे तो यह हो जाएगा आपका 42 सेंटीमिटर की दो यह आनफर आ जाएगा कुछ नहीं करना है बड़ा आतान कुषिण है शांकित भाकक से तफल निकालने के लिए आपको क्या करना है वररग में से क्या करना है दोनों और द्वर्तों का घटा देना है इसमें आपको चारंग किरभाग का एरिया निकालना है तो आपको क्या करना है ये एंगल देख लीजे कितना हो जाएगा पूरा आपका ये 360 होता है वो 360 में से 30 जाने के बार कितना बच जाएगा 330 हो जाएगा तो लगा दीजे दिर्ग वरत खंड का अक्से तरफल आपको निकालना है तो फॉर्मूला बताईए क्या होता है ये हो जाएगा पाई आर इसको एक खिटा पौन थरी 60 या तो आपको जो है वरत में से लगोरत तिरिजे खंड का घटा देना है या डारेक्ट जो है दिर्ग तिरिजे खंड का निकाल दीजिए तो देखे क्या हो जाएगा पाई आपका 3.14 गिवैन है किसन में आर की वैलू 4 हो जाएगी ठीटा कितना है 330 डिगरी और 360 हो जाएगा अब इनकी मल्टिप्लाई कर लीजिए 30.14 गैरा की चार में मल्टिप्लाई होने के दिवाद 44 जाएगा यह हो जाएगा इन दोनों की मल्टिप्लाई करके तीन से डिवाइड कर दीजिए सेंटिमेटर स्क्वेर में आपका आनिक वरा जाएगा आपको आगे का प्रोसेस कुड करने होना तो वीडियो काफी लंबा हो जाएगा किसन नमबर 24 देखिए काफी अच्छा किसन है बड़ा आसान है 6 सेंटिमेटर तिरिज्जा का वरत खीचे और इसके केंज से 10 सेंटिम सेंटिमेटर तिरिज्जा कवरत खीच लीजिए इसका सेंटर हो जाएगा और इसके केंज से कितनी दूरी पर कि कोई पॉइंट पी ले लिजे 10 सेंटिमेटर की दूरी पर और इस ओपी का हाफ कीजिए पर पेंडिकुलर वाइस एक्टर ड़ा कीजिए आदे से जादे दूरी ले ले लिजिए और एक आर्प लगाई एक चाप लगाई एक इदर से लगाई और इसको मिला दीजिए यह कि आपके माज़ आएगा कुछे मान लिए एंप से पी ही तक की दूरी लेकर और दौर बनायी यह आपका और अटायका ऐसको से नाम दीजिए पी को और से मिलाते हुए लाइन छीजिए यह आपका आपको जो है कर स्ट्रक्शन कंप्लेंट हो जाएगे रशिना कंप्लेंट हो जाए आपको जहाए असपर से देखा कि लंबाई ना अपनी है तो पी से आर या पी से आइस माप लेजिए दोनों से आपका जो है आंसर हो जाया तो बस आज के लिए इतना ही वीडियो को लाइक कीजिए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए जिस्टे आपको हमारे आनाव पाली वीडियो को नाटिफिक्सान कोलते में जाए धर्नेवाद